नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड, आज हम पढ़ेंगे कॉम्पिटिटिव science की एक और महत्वपूर्ण सेशन को, जिसमें कि आज हम कवर करने वाले हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके एग्जाम के लिए न केवल स्कोरिंग होगा बल्कि कुछ कंसेप्ट बिल्ड करने में भी काफी हेल्प करेगा। आइए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। कॉम्पिटिटिव science की श्रृंखला, जैसा आप सभी को पता है कि हम general science, environment and science and technology के कुछ महत्वपूर्ण सेगमेंट को कवर करते हैं और इसी श्रृंखला में आज हम कवर करने वाले हैं MCQ को। तो एनवायरमेंट, science एंड टेक्नोलॉजी के सेक्टर के जितने भी महत्वपूर्ण एमसीक्यूज भी होंगे वो अपकमिंग क्लासेस में हम कवर करेंगे और आज हमारा जो सेशन रहेगा उस पर हम फोकस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, when is the migratory bird day celebrated? Migratory bird किसे कहते हैं बताइए। पहले इस क्वेश्चन को डील करते हैं फिर उसी की बात करते हैं। 18 अप्रैल, आपका 2 मई, 22 मार्च या 13 मई, क्या होगा इसका आंसर? गैस करिए। इसका आंसर होना चाहिए, बेसिकली हम दो ऑप्शंस यहां पर लेते हैं कि एक मंथ होता है अक्टूबर, दूसरा मंथ होता है मई। ये दोनों मंथ के जो सेकेंड सैटरडे होता है, सेकेंड सैटरडे जब होता है इसी के दिन आपका माइग्रेटरी बर्ड डे सेलिब्रेट किया जाता है। अगर यहां पर हम बात करें 2023 में, तो 2023 को देखते हैं कि ये दिन पड़ रहा है 13 मई। तो 13 मई को national migratory bird day celebrate किया जाता है। ये बात ध्यान रखना। सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर भी होगा तो ऑप्शंस होगा तो वो भी करेक्ट है। यहां पर हम बात करते हैं कि मई का सेकेंड वीक है तो option number D is the correct answer. तो कंसेप्ट क्या है इसमें कि अक्टूबर हो चाहे मई हो, सेकेंड वीक ऑफ सैटरडे को ये सेलिब्रेट किया जाता है। अच्छा, क्वेश्चन ये है, what is a migratory bird? Migratory bird किसे कहते हैं, प्रवासी पक्षी किसे कहते हैं? होता यह है, जैसे अगर इंडिया के मैप को अगर आप देखें, इंडिया के मैप को अगर आप देखें तो इसमें एक बात आपको समझ में आएगी। जब आप जम्मू कश्मीर वाले एरिया से क्या होंगे, इस प्रकार इधर देखते हैं, लाइक इस तरफ ऊपर वाला एरिया, तो ये क्या है, काफी कोल्ड वेदर वाला प्लेसेस है, ठीक है, ठंडा प्रदेश में से एक है। उसके पीछे तरफ क्या है, एक्चुअल में देखा जाए चाइना, और उसके पीछे क्या है आपका यूरेशिया का पार्ट, यानी कि सीधा सीधा हम कहेंगे वहां पर साइबेरिया एरिया है। साइबेरिया जहां पर साल भर क्या है, टेम्परेचर माइनस में रहता है। तो जब विंटर सीजन आता है, चाहे उस तरफ हो चाहे भारत में हो, तो विंटर सीजन में क्या होता है, उस तरफ टेम्परेचर बहुत माइनस में चला जाता है। इतने माइनस में चला जाता है कि वहां के बर्ड जो हैं वो माइग्रेट करके भारत जैसे स्थानों में आते हैं और भारत का जो भरतपुर बर्ड सेंचुरी है, चिल्का लेक है, है ना, इवन छत्तीसगढ़ का भी बेमेतरा वाला पार्ट है, इस जगह वो आके माइग्रेट करते हैं। तो बेसिकली फेमस है Bharatpur bird sanctuary जिसे केवलादेव नेशनल पार्क कहा जाता है, है ना, यहां पर वो अपना जीवन का कम से कम या साल भर का कम से कम 5 महीने आसपास यहाँ पर अपना समय देते हैं। यहाँ फीडिंग पीरियड भी होता है और ब्रीडिंग पीरियड भी होता है, यानी प्रजनन काल भी होता है और अपना जो है वृद्धि भी करते हैं यहाँ पर, याद रखना। तो इस जगह पर भरतपुर बर्ड सेंचुरी हो चाहे चिल्का लेक हो, ये फेमस है। इवन वेम्बनाड लेक की ओर भी चले जाते हैं केरला में। तो ये माइग्रेटरी बर्ड का बड़ा इंपॉर्टेंस है, इसलिए माइग्रेटरी बर्ड डे सेलिब्रेट किया जाता है अक्टूबर सेकेंड वीक में या फिर मई का सेकेंड वीक के सैटरडे को, ठीक है, ये बात है ध्यान रखना। नेक्स्ट, भारत में एसिड रेन सबसे पहले कहां देखा गया था? एसिड रेन कहां देखा गया था? मथुरा, मुंबई, दिल्ली या Kolkata? The correct answer is Mumbai. क्या है इसके पीछे का कंसेप्ट मैं आपको बता देता हूं। देखो एसिड रेन याद रखना, सबसे पहले इसका पीएच कितना होता है? 5.6। 5.6 पीएच अगर हो या इससे कम हो, दोनों ही कंडीशन में वो एसिड रेन है, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, बात ध्यान रखना। एसिड रेन बेसिकली क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में क्या होगा, वाटर वेपर है कि नहीं, जल वाष्प है कि नहीं, इसे हम H2S2O लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर याद रखना कि एटमॉस्फेयर में जो सल्फर डाइऑक्साइड है, जो पॉल्यूटेंट है, प्रदूषक है, एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है जो पॉल्यूटेंट है, और एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है जो क्या है, ग्रीन हाउस गैस है, है ना, ये सब मिलके क्या बनाएंगे, देखो H2O plus SO2, ये मौजूद है जलवाष्प वाटर वेपर के रूप में, SO2 जो पॉल्यूटेंट यानी प्रदूषण के तौर पे जो है ऊपर निकलता है, बाहर जाता है, एटमॉस्फेयर में जाता है, तो ये क्या बनेगा, H2SO4 बनेगा। उसके बाद याद रखेंगे H2O plus NO2 क्या हो जाएगा, नाइट्रिक एसिड HNO3 हो जाएगा, और H2O plus CO2 क्या हो जाएगा, H2CO3 हो जाएगा। तो यहां पर याद रखना कि सबसे यहां पर जो मेन जो है एसिड इसमें बनते हैं वो ऐसे H2SO4 है सबसे ज्यादा, फिर उसके बाद HNO3, उसके बाद H2CO3, है ना, ये ही मेन जो होते हैं, ये दोनों ही एसिड होते हैं। बहुत कम मात्रा में कार्बोनिक एसिड H2CO3 भी होता है, ठीक है, ये बातें ध्यान रखिएगा। तो वैसे तो देखा जाए कि ताजमहल का भी कोरोजन यानी क्षरण हो रहा है, तो ये जो एसिड रेन होती है वो दो प्रकार की होती है। अगर ये बारिश की बूंदों के रूप में आएगा, है ना, बारिश की बूंदों में मिल जाएगा तो इसे वेट डिपोजिशन कहते हैं, यानी कि गीला जमाव कहते हैं। और अगर ये डस्टी पार्टिकल के रूप में, धूल डस्ट के रूप में आए, उसे ड्राई डिपोजिशन कहते हैं, यानी कि शुष्क डिपोजिशन, शुष्क जमाव कहते हैं। तो डस्टी पार्टिकल्स भी हो सकता है और रेन के रूप में भी हो सकती है। इसके दो फॉर्म होते हैं। रॉबर्ट स्मिथ ने सबसे पहले इस एसिड रेन को किया है, उसको डिस्कवर किया था। Is it clear now? तो correct option is B, Mumbai.
नेक्स्ट, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट का क्या उदाहरण है, एग्जांपल ऑफ सेकेंडरी पॉल्यूटेंट। तो सेकेंडरी पॉल्यूटेंट और प्राइमरी पॉल्यूटेंट क्या होता है, आपको पहले ये कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। प्राइमरी एंड सेकेंडरी दोनों पॉल्यूटेंट को जानना है तो आप समझना कि पॉल्यूटेंट जो होते हैं नेचर में जिस फॉर्म में रिलीज होते हैं उसी फॉर्म में ही पॉल्यूशन फैलाना चालू कर दें तो ये क्या है, प्राइमरी पॉल्यूटेंट है। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, इस फॉर्म में चिमनी से काला धुआं निकलता है, वो क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, इसी से ही पॉल्यूशन फैलाना चालू कर देता है। सल्फर डाइऑक्साइड अभी हमने देखा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हमने अभी देखा। तो ये क्या है, इस फॉर्म में रिलीज होता है एटमॉस्फेयर में, उसी फॉर्म में क्या है, पॉल्यूशन फैलाना चालू कर देगा, वो प्राइमरी पॉल्यूटेंट है। ठीक है, यहां पर चेक करिए, यहां पर कहीं ऑप्शन है क्या, नहीं है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। अब कम टू the point कि सेकेंडरी पॉल्यूटेंट क्या है। प्राइमरी पॉल्यूटेंट के साथ, प्राइमरी पॉल्यूटेंट के साथ जो क्या करेगा, रिएक्शन करेगा, रिएक्शन करेगा और एक नया रिजल्ट देगा, तो उस केस में वो क्या हो जाएगा, वो सेकेंडरी पॉल्यूटेंट होगा। यानी कि सेकेंडरी पॉल्यूटेंट बिना प्राइमरी की मदद के बिना क्या है, वो बन ही नहीं सकता। यानी कि सेकेंडरी पॉल्यूटेंट तब बनता है जब प्राइमरी प्लस किसी और एक्सटर्नल फैक्टर या किसी अन्य प्रदूषक से रिएक्ट कर लेगा, तो उसके बाद सेकेंडरी बनेगा, रिजल्ट बनेगा। एग्जाम्पल से समझिए, यहां पर क्या है, SO2 है। SO2 किसके साथ रिएक्शन किया, जल वाष्प के साथ रिएक्शन किया, क्या बन गया, H2SO4 बन गया है ना। यहां पर NO2 है, तो NO2 भी क्या है आपका, H2O के साथ रिएक्शन किया तो क्या बना, HNO3 बना। तो इस प्रकार देखते क्या है, प्राइमरी की मदद से ये बने हैं, कौन, H2SO4 और HNO3, तो ये क्या कहलाएंगे, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। तो SO3 भी कैसे बनेगा, SO2 plus O2 is equal to SO3। ठीक है, ये बात है, बाकी संतुलित कर सकते हैं इक्वेशन को, लेकिन अल्टीमेटली है क्या, ये सेकेंडरी पॉल्यूटेंट, ये भी सेकेंडरी पॉल्यूटेंट। स्मग, स्मग याद रखना, ठंड के दिनों में दिल्ली एनसीआर के रीजन में क्या होता है, बहुत ज्यादा स्मग का जो है प्रभाव या दुष्प्रभाव देखने को मिलता है, ट्रेन तक कैंसिल हो जाती है। तो ये क्या है, देखो कोहरा, एक बात याद रखना, स्मग है ना, स्मग यहां पर हम एक टर्म समझते हैं। क्या होगा कि स्टूडेंट कई बार मिस्टेक कर जाते हैं, इसलिए मैं इस बात को बताना जरूरी समझता हूं कि क्या होगा यदि हम स्मग बनाते हैं। स्मग बनता कैसे है, स्मग बनाने के लिए पॉल्यूटेंट चाहिए, उसमें ओजोन का भी रोल होता है, ओजोन जो एटमॉस्फेयर में मौजूद है, ठीक है। उसके बाद क्या है, स्मग बनता है। लेकिन स्मग को और क्या लिख सकते हैं, तो हम यहां पे लिख सकते हैं स्मोक, स्मोक प्लस स्मोक प्लस यहां पर क्या कहेंगे, फॉग। अब ठंड के दिनों में फॉग होता है, कई बार कोहरी छाई होती है, हम सामान्य भाषा में कहते हैं, वो कोई पॉल्यूटेंट नहीं है, वो तो फॉग है, कोहरा है। लेकिन यहां पर स्मोक कह देंगे तो स्मोक क्या, वो सिगरेट वाले स्मोक केवल नहीं है, चिमनी से निकलने वाला भी स्मोक है, किसी चूल्हे से निकलने वाला भी वो स्मोक है, सिगरेट का धुआं भी स्मोक है। एक्चुअल में ये स्मोक का कॉम्पोजिशन अगर आप देखना चाहें तो आप याद रख सकते हैं, एक ट्रिक है SNC। यहां पर S का मतलब क्या है, SO2 SO3, N का मतलब क्या है, NOx यानी NO2 NO3, ठीक है, NOx लिख दिया। उसी प्रकार C का क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। इतनी सारी चीजें होती है स्मोक में, प्लस फॉग, फॉग में क्या है, पानी, एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर क्या कहते हैं, वाटर वेपर। तो कुल मिला के देखेंगे ये सब के सब क्या है आपके ओवरऑल देखा जाए सेकेंडरी पॉल्यूटेंट के एग्जांपल है। Is it clear हो गया? चलो नेक्स्ट, इटाई इटाई डिसीज का क्या कारण है? What is the cause of itai itai disease? तो यहां पर याद रखना होगा लेड, आर्सेनिक, मरकरी। मरकरी का तो इतना फेमस है, आप सभी को पता है कि मिनीमाटा डिसीज किसके कारण होता है? मिनीमाटा डिसीज मरकरी के कारण होता है। आर्सेनिक से क्या होता है? ब्लैक फुट एक स्किन डिसीज है, ब्लैक फुट डिसीज होती है। लेड से क्या होता है? हेडेक की प्रॉब्लम होगी, है ना, या एनीमिया की प्रॉब्लम होगी। कैडमियम इसका करेक्ट आंसर है। कैडमियम से क्या होता है? इटाई इटाई डिसीज होता है, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट वन, प्रदूषित पानी में बीओडी की मात्रा होती है। पॉल्यूटेंट वाटर, पॉल्यूटेंट वाटर क्या होता है? बदबूदार होती है। अब आप मुझे बताइए कोई भी पानी में बदबू क्यों होगी? क्योंकि उसमें ऑक्सीजन की कमी होगी तभी चीजें सड़ती है ना। अरे भाई ऑक्सीजन की कमी होगी तब तो चीजें सड़ने लगती है, ये बात आपको समझनी चाहिए। तो ऑक्सीजन की कमी होती है किसमें? पॉल्यूटेड वाटर में। और तो पॉल्यूटेंट यानी पॉल्यूटेड वाटर की बात जब हम करेंगे, यहां पर पॉल्यूटेड वाटर की बात जब हम कर रहे हैं तो इसमें भी ऑक्सीजन की कमी है। ऑक्सीजन की कमी है तो उसका पूरा करने के लिए क्या है, एक वर्ड लिखा हुआ है यहां पर, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, यानी कि इसको हिंदी में कहेंगे तो जैविक ऑक्सीजन मांग। What does it mean? जैविक ऑक्सीजन मांग का मतलब क्या है? ऑक्सीजन की मांग की जा रही है। मांग कब की जाती है? जब कमी होती है तब की जाती है। तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं कि biological oxygen demand is inversely proportional to dissolve oxygen? What is the dissolve oxygen? पानी में यदि 8 मिलीग्राम पर लीटर के हिसाब से क्या है और जो है ऑक्सीजन घुला हुआ हो, वो पानी अच्छा पानी है, वो पानी अच्छा है।
ठीक है, वो पानी अच्छा माना जाएगा। लेकिन यहां पर एक बात ध्यान रखिएगा, पानी अच्छा है मतलब वहां ऑक्सीजन तो ज्यादा है। यहां पर सिचुएशन क्या है, ऑक्सीजन की कमी है। तो ऑक्सीजन की कमी है यदि, तो बीओडी इंक्रीज होना चाहिए, क्योंकि कमी होगा तो उसकी पूर्ति के लिए डिमांड ज्यादा होगा, यानी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, वर्ड पर ही आंसर छुपा है। ऑक्सीजन की डिमांड हो रही है मतलब ऑक्सीजन की कमी है, मतलब पानी प्रदूषित है, तो प्रदूषित पानी में बीओडी की मात्रा क्या होगी, अधिक होगी। उसका उल्टा भी समझ सकते हो, यदि घुलित ऑक्सीजन यानी डिसॉल्व ऑक्सीजन की मात्रा कम है तभी तो पानी प्रदूषित हो ना। यदि ये डिसॉल्व ऑक्सीजन ज्यादा होगा तो पानी प्रदूषित होगा ही नहीं, क्योंकि ज्यादा ऑक्सीजन वाला पानी ज्यादा बेहतर क्वालिटी वाला वाटर है। Is it clear कि डिसॉल्व ऑक्सीजन यानी घुलित ऑक्सीजन की मात्रा यदि पानी में कम है तो उस केस में हम कह रहे हैं कि यहां पर बीओडी बढ़ेगा, जैविक ऑक्सीजन मांग बढ़ेगी। Is it clear? तो इस प्रकार बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट वन, भारत में कोरल रीफ का सबसे बड़ा क्षेत्र क्या है? कोरल रीफ के जो चार महत्वपूर्ण क्षेत्र है, आपको यहां पर मेरे ख्याल से जानना भी होगा। कोरल रीफ के चार महत्वपूर्ण क्षेत्र हमको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट लगता है, समय समय पर इसे पूछे गए हैं एग्जाम में, तो आप आइए आज समझते हैं इसको, इस सभी चीजों को। ठीक है, एक रफली मैंने इंडिया का मैप बना दिया। अब देखो कोरल रीफ के लिए जो मीन टेम्परेचर होता है, जनरली इसके बारे में कंसेप्ट ये है कि जैसे ये इक्वेटर है और 23.5 डिग्री क्या है एंड हाफ, ये क्या है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, and 23.5 degree to the north ये क्या है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है। तो इसी बीच में क्या होती है, जनरली कोरल रीफ पाई जाती है। कोरल रीफ यानी प्रवाल भित्ति, यानी कि वो समुद्री वर्षावन कहा जाता है, वहां बायोडाइवर्सिटी बहुत रिच होती है। अगर यहां पर बात करें कि कहां पर कोरल रीफ का सबसे बड़ा क्षेत्र है, तो जैसे कि northern Andaman, middle Andaman, southern Andaman है, ये पूरा अंडमान निकोबार एरिया भारत का सबसे बड़ा क्या बोलते हैं आपका कोरल रीफ क्षेत्र है। तो इसका आंसर वैसे सी है। इसके अतिरिक्त लक्षद्वीप वाले एरिया में भी क्या है, कोरल रीफ मिलता है। इधर आप बात करते हैं गल्फ ऑफ कच्छ में भी मिलता है, और यहां पर अगर हम बात करें इस जगह गल्फ ऑफ मन्नार में भी मिलता है। दुनिया का सबसे बड़ा कोरल रीफ इधर ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, आगे इस मैप पे नीचे की ओर जाएंगे तो क्या मिलता है, ऑस्ट्रेलिया, तो वहां पर ग्रेट बैरियर रीफ मिलता है। ठीक है, लेकिन उसकी पोजीशन ओवरऑल देखा जाए तो इसी कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में होता है। कई बार इसे ट्विस्ट करके ऐसा भी दे देता है 33 degree north to the 33 degree south. इस केस में हम देखते क्या है, ये ओवरऑल देखा जाता है इस एरिया में मकर रेखा, कर्क रेखा 23.5 डिग्री हाफ नॉर्थ या साउथ के बेस कहा जाए या फिर नॉर्थ एंड साउथ 30 डिग्री कर दिया जाए, उस केस में वहां पर क्या है, कोरल रीफ का प्रेजेंस होता है, क्योंकि इनके लिए फेवरेबल टेम्परेचर जो है 21 डिग्री सेल्सियस होता है। और बाकी अगर पोल्स एरिया में जाएंगे तो क्या होगा, टेम्परेचर कम हो जाएगा, तो वहां पर कोरल रीफ नहीं मिलता, ये बात ध्यान रखना। तो ये बातें सबको समझ में आ गई। Gulf of Kutch, Lakshadweep, Gulf of Mannar और यहां पर अंडमान एरिया, इस एरिया में मिलता है। नेक्स्ट वन, इसको आंसर करिए, बहुत इजी है। सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व, सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कहां पर है? तो यहां पर देखना है कि नागार्जुन सागर श्रीशैलम जो है सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, ये कहां पर है? आंध्र प्रदेश में है। नामदफा कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल में है। जिम कार्बेट आपको पता उत्तराखंड में है। बोर कहां पर है? महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व क्या है आपका? नागार्जुन सागर श्रीशैलम है, याद रखिएगा। नेक्स्ट वन, कि ठोस अपशिष्ट प्रबंधन 2016 के अनुसार गीला कचरा को किस बॉक्स में रखा जाता है? अक्सर घर घर में क्या है, कचरा कलेक्शन वाले आता है गार्बेज कलेक्शन के लिए। तो हमको यहां पर समझना होगा ग्रीन, उसके बाद रेड और ब्लू। GRB, green जो होता है बेसिकली क्या है, ये गीला कचरा के लिए होता है, ठीक है। ब्लू जो होता है वो सूखा कचरा के लिए होता है, और रेड जो होता है वो क्या है, ग्लासेस वगैरह या कहना चाहिए ई वेस्ट हो गया या फिर कांच वगैरह हो गया, इन सब चीजों के लिए होता है, ठीक है। तो यहां पर गीला कचरा को किस में किया जाता है, तो हरा बॉक्स में रखा जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। वैसे लॉजिक ऐसा भी लगा सकते हैं कि घर में जैसे फूल गोभी, पत्ता गोभी या कोई भी चीज सब्जी वगैरह बनाते हैं तो डंठल या वेस्ट पार्ट जब होता है वो हरा ही होता है जनरली, है ना, या भाजी का पार्ट हरा होता है, किसी भी सब्जी का पार्ट हरा होता है, तो उसको हम खाने वाली चीजों को तो बना लेते हैं, रेस्ट पार्ट को हम क्या करते हैं, वेस्ट के तौर पे फेंक देते हैं, तो वो गीला कचरा में गिना जाएगा, ठीक है। वायु गुणवत्ता सूचकांक कितने प्रदूषणकारी तत्वों को शामिल किया जाता है, तो इसको आपको आंसर करना होगा 7, 8, 9 और 10, ठीक है। तो वायु गुणवत्ता सूचकांक को हम दो तरीके से समझ सकते हैं। WHO के हिसाब से कहा जाता तो 6 लिखते, लेकिन भारत के हिसाब से कहा जाए तो इसे 8 लिखेंगे। इसे याद रखने का तरीका मैं बता रहा हूं, ऐसा आप लोग क्या है पाई चार्ट बना लेना, इसके बाद यहां 20 से एक लाइन ऐसा, इधर एक लाइन ऐसा, ऐसा करके 8 बना लेना, और 8 में आपको सबका अपना अपना यहाँ पे रोल होता है। देखो कौन सा ऐसा पॉल्यूटेंट है जो क्या है डिसाइड करता है कि उस एरिया में आपका एयर पॉल्यूटेड है या नहीं है। एयर क्वालिटी इंडेक्स का मतलब यही है ना कि वहां की एयर की क्वालिटी क्या है। तो 8 ऐसे पॉल्यूटेंट को हम गिनते हैं जिसके बेस पर हम ये डिसाइड करते हैं कि ये वाटर, ये एयर या एटमॉस्फेयर पॉल्यूटेड है या नहीं है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, NO2 को गिना जाता है, SO2 को गिना जाता है, ओजोन को गिना जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड को गिना जाता है। इसके अलावा NH3 यानी अमोनिया को गिना जाता है, लेड को गिना जाता है। इसके अलावा पर्टिकुलेट मैटर 2.5 और पर्टिकुलेट मैटर 10 को गिना जाता है। ये 8 ऐसे प्रदूषणकारी तत्व हैं जिसकी मदद से क्या होता है, basically air quality index decide किया जाता है। सीजीपीएससी में 2 बार इसे पूछा जा चुका है, अगर आप पास्ट ईयर का पेपर सॉल्व किए होंगे तो। ठीक है, is it clear? Next one, COP 28 शिखर सम्मेलन प्रतिवर्ष होता है। इसे हम कई नाम से जानते हैं, UNFCCC नाम से जानते हैं, United Nation Framework Convention on Climate Change, United Nation Framework Convention on Climate Change. Conference of Party 28, देखो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 27 अभी पिछले साल हुआ है, 2023 में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 28 होने वाला है। ये कहां पर होने वाला है? रियो डी जेनेरो ब्राजील नहीं, UAE, yes, यही है आपका Expo City Dubai. Expo City Dubai में ये होने वाला है, ये याद रखना आपका। बेसिकली ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी यानी कि हम जलवायु परिवर्तन सम्मेलन भी उसे हम कहते हैं। तो इसका आंसर क्या है आपका? UAE। Glasgow में इससे पहले हो चुका है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 हुआ था। नेक्स्ट वन, कुछ क्वेश्चन और हैं, इस पर देखते हैं हम। यहां पर नेक्स्ट 11th question, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे, ठीक है, दो बार ये रिपीट हुआ, एनर्जी कंजर्वेशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 14 दिसंबर, 3 मई, 20 मार्च, 12 मई। तो इसका आंसर आपको ध्यान रखना होगा कि जो दिसंबर महीना होता है तो 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। ये पॉइंट याद रखिएगा, 1991 से ही हम इसे सेलिब्रेट करते आ रहे हैं। ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा ये बेसिकली जो है सेलिब्रेट किया जाता है, तो 14 दिसंबर याद रखिएगा। नेक्स्ट वन, नोबेल पुरस्कार विजेता है, who is the Nobel laureate? Doctor CV Raman, बिल्कुल है, रमन इफेक्ट के लिए इनको मिला था, Raman and scattering effect, Raman प्रभाव और प्रकीर्णन प्रभाव के लिए मिला था। डॉक्टर हरगोविंद खुराना, इनको जेनेटिक कोड के लिए मिला था, जेनेटिक कोड यानी आनुवांशिक कोड के लिए मिला था, ये भी है। डॉक्टर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, आप सभी को पता है चंद्रशेखर लिमिट जो द्रव्यमान का सबसे बड़ा मात्रक है, मास का बिगेस्ट यूनिट क्या है, है ना, सन का mass into 1.4 is equal to क्या होता है, 1 CSL होता है, है ना। ये पॉइंट याद रखना। द्रव्यमान का यानी मास का सबसे बिगेस्ट सोर्स क्या है आपका, ये है आपका चंद्रशेखर कांस्टेंट, चंद्रशेखर लिमिट जिसे हम कहते हैं। तो ये सभी को क्या है, नोबेल प्राइज मिल चुका है, ऑल ऑफ the above, सभी के सभी नोबेल लॉरेट हैं, है ना। ओवरऑल 10 लोगों को मिला है भारत में। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट घूमता है, ये सीजीपीएससी का प्रश्न है, जियो स्टेशनरी। तो एक बात ध्यान रखना, जो हमारा अर्थ है ना, ये अर्थ में हमारे पास दो महत्वपूर्ण कंडीशंस बनती है।
जब हम जियो स्टेशनरी या जियो सिंक्रोनस कहते हैं। अगर पृथ्वी से, अगर हम यहां पर जाएं, पृथ्वी से क्या है 36,000 किलोमीटर की हाइट पर जाएं और यहां पर भी पृथ्वी से 36 किलोमीटर की हाइट पर जाएं, तो बेसिकली दो कंडीशन बनती है। इस ऑर्बिट को हम जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट कहते हैं, वैसे भूतुल्यकालिक या भूसमकालिक कक्षा कहते हैं। अगर इक्वेटर के पास सैटेलाइट ठीक इसके ऊपर हो और दूसरे केस में इक्वेटर से क्या है कोई एंगल फॉर्मेशन हो रहा हो, है ना, ये आपका क्या है एंगल फॉर्मेशन हो रहा है ये, और जबकि यहां पर देख रहे हैं क्या है ये पूरा आपका 0 डिग्री है हो रहा है, तो इसे हम कहते हैं जियो स्टेशनरी कहते हैं, इसे जियो स्टेशनरी कहते हैं। तो ये बात ध्यान रखना। और इसे हम कहते हैं जियो सिंक्रोनस कहते हैं, इसे क्या कहते हैं जियो सिंक्रोनस कहते हैं। तो भूस्थिर उपग्रह किस ऊंचाई पर उड़ता है? किसी भी ऊंचाई पर नहीं, स्थिर ऊंचाई पर, बिल्कुल स्थिर ऊंचाई पर, at a constant height that is 36,000 kilometre. चाहे वो एंगल बनाए चाहे मत बनाए, हाइट तो 36,000 किलोमीटर ही होगा। नेक्स्ट वन, कौन सा सार्क सैटेलाइट है? ये क्वेश्चन थोड़ा पुराना हो चुका है लेकिन फिर भी हम याद रखेंगे। GSAT-9 जो है सार्क सैटेलाइट कहलाता है, जिसमें कि भारत ने पहली बार डिप्लोमेटिक पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि कूटनीतिक रूप से साधने के लिए अपने आसपास के देशों को उसने क्या है सार्क सैटेलाइट छोड़ा था। जैसे ये भारत है और भारत के आसपास यदि हम देखेंगे तो भारत के आसपास जब हम देखेंगे तो क्या होता है कि बेसिकली यहां पर चाइना है, चाइना क्या कर रहा है, वैसे क्या है आपका श्रीलंका के हम्बनटोटा पोर्ट को खरीद चुका है, इधर वो क्या है पाकिस्तान के यहाँ पर कराची पोर्ट तक अपना जो है कवरेज है। वो अपने भारत को क्या है चारों तरफ से घेरना चाहता है। तो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स यानी मोतियों की माला भी कहते हैं। तो इसका जवाब निकालने के लिए भारत ने क्या किया, भारत ने अपने आसपास के पड़ोसी देशों के साथ बेहतर रिलेशन बनाने के लिए GSAT-9 satellite को लॉन्च किया था, जिसमें ये सैटेलाइट की मदद हम ऊपर लॉन्च कर दिए। अब क्या है अपने सभी मित्र देशों या पड़ोसी देशों को, चाहे वो क्या है म्यांमार हो, बांग्लादेश हो, भूटान हो, नेपाल हो, श्रीलंका हो, सभी को दिए, पाकिस्तान को छोड़कर, क्योंकि वो चाइना से ज्यादा क्लोजनेस शो करता है। और इस प्रकार हम उन देशों के साथ बेहतर रणनीतिक संबंध या कूटनीतिक संबंध बनाए। ठीक है, यहाँ पर ईंधन और ऑक्सीकारक जो क्रायोजेनिक इंजन में प्रयोग होता है वो क्या है? This is the revolutionary steps of government of India और इसरो और DRDO, जब हमने क्रायोजेनिक इंजन बनाया। ठीक है, क्रायोजेनिक इंजन के फादर कौन है? डॉक्टर नंबी नारायण सर हैं। तो बेसिकली क्रायोजेनिक इंजन, जिसे हम क्रायोजेनिक इंजन सी टेक्नोलॉजी कहते हैं, क्रायोजेनिक इंजन टेक्नोलॉजी कहते हैं, यहां पर याद रखना कि इसमें प्रोपेलेंट में क्या यूज किया जाता है।
प्रोपेलेंट, प्रोपेलेंट यानी कि इसे कहा जाता है प्रणोदक। प्रोपेलेंट इक्वल टू होता है फ्यूल प्लस ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, है ना। इसे क्या कहा जाता है? प्रायोजिक, इसे क्या कहा जाता है? ईंधन प्लस ऑक्सीकारक, है ना, या ऑक्सीडाइजर भी हम कह सकते हैं, ऑक्सीकारक। तो बिना ऑक्सीजन की इस दुनिया में कोई भी चीजें जल ही नहीं सकती, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि ऑक्सीजन जलने में सहायक है। तो हम यहां पर क्रायोजेनिक इंजन में क्या करते हैं, फ्यूल के तौर पे हाइड्रोजन को लेते हैं, H2 को लेते हैं, और ऑक्सीजन को क्या करते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेते हैं। दोनों तो इन जनरली गैस है, हाइड्रोजन भी गैस है, ऑक्सीजन भी गैस है, लेकिन हम क्या करते हैं, इसे -253 डिग्री सेल्सियस और ऑक्सीजन को -183 डिग्री सेल्सियस में लिक्विफाइड करते हैं। तो उसके बाद क्या बन जाता है, ये तरल यानी लिक्विड फॉर्म में आता है, उसे ही हम क्रायोजेनिक इंजन में यूज करते हैं। तो लिक्विड हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन, तो option number C, liquid hydrogen plus liquid oxygen, तो ये ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट वन हमारे पास आता है, भारत का पहला साउंडिंग रॉकेट क्या है? ये भारत का प्रथम प्रयास था अंतरिक्ष में, 1963 में हमने छोड़ा था नाइकी अपाचे को। ये पॉइंट बहुत इजी है, सीजीपीएससी में पूछा भी गया है, तो ये पॉइंट याद रखना। बाकी रोहिणी क्या है? रोहिणी भी हमारा भारत का पहला इंडिजिनस सैटेलाइट है, जिसमें क्या है, कहना चाहिए हमारा लॉन्चर था और हमारा सैटेलाइट भी था। ओवरऑल भारत का फर्स्ट इंडिजिनस सैटेलाइट तो आर्यभट्ट है, लेकिन उसको लॉन्च किसकी मदद से किए थे? रशियन लॉन्चर से किए थे, कॉस्मोस 3M। वो लॉन्चर क्या है, रशियन था, लेकिन हम भारत ने आर्यभट्ट को बनाया था। लेकिन जब हमने रोहिणी RS-1 को छोड़ा तो इस समय क्या है, SLV-3 launcher बनाया था जो भारत का लॉन्चर है, और ये रोहिणी RS-1 satellite भी छोड़ा था, ये भी भारत का है, मतलब लॉन्चर भी भारत का, सैटेलाइट भी भारत का, मतलब 100% इंडिजिनस था। और भास्कर क्या है, हम रोहिणी RS-1 का पहला अटेम्प्ट किए थे, भास्कर को छोड़े थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो फेल हो गया था। और SLV-3 Bharat का पहला लॉन्चर है। ठीक है, तो पहला साउंडिंग रॉकेट क्या है, Nike Apache. Next one, ICBM missile का क्या रेंज है? ICBM missile का रेंज, ये पॉइंट बड़ा इंटरेस्टिंग है, आपको याद रखना होगा। क्या होता है, short range ballistic missile, medium range ballistic missile, intermediate range ballistic missile यानी माध्यमिक दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल, और ICBM intercontinental ballistic missile. ये चारों के चारों क्या हैं? ये सब के सब बैलिस्टिक मिसाइल के टाइप्स हैं, जिसमें कि किलोमीटर के रेंज के आधार पर इसे क्या किया जाता है, डिवाइड किया जाता है। अगर अप टू 1000 किलोमीटर हो तो वो क्या है, SRBM है।
अगर 1000 से 3000 किलोमीटर तक हो तो वो क्या है, MRBM है। और IRBM की जब हम बात करते हैं तो ये क्या है, 3000 से लेकर 5500 किलोमीटर तक हो तो उस केस में वो इंटरमीडिएट रेंज यानी माध्यमिक दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। और ICBM की जब हम बात करेंगे तो ये 5500 किलोमीटर से अधिक होना चाहिए, ये बात ध्यान रखना। तो यहां पर क्या है, 5500 किलोमीटर से अधिक, D is the right answer. Next one, Kali 5000 क्या है? काली 5000 बेसिकली है कि मान लो इधर बात करेंगे, आप बॉर्डर मूवी याद करो, इधर पाकिस्तानी है, इधर इंडियंस है, है ना, इंडियन आर्मी है। अब क्या करते हैं कि हमारी एक एक इंफॉर्मेशन को पाकिस्तानी किसी सैटेलाइट की मदद से या किसी टेलीफोनिक या किसी बेहतर जगह पर उनकी पोजीशन है तो हमको देख रहे हैं, उसकी मदद से हमको कम्युनिकेट करके बता दे रहे हैं, मतलब अपने अपने सीनियर को ये बता रहे हैं, जिसके कारण पाकिस्तानी हम पर ज्यादा क्या है, मान लो थोड़े समय के लिए समझिए कि हम पर एग्रेसिव हो रहे हैं, हम भी उनको जवाब उसी फ्रीक्वेंसी से दे रहे हैं, दोनों के बीच में लड़ाई चल रही है। इसमें इनके लिए जो कम्युनिकेशन है वो बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है। तो क्यों ना हम ऐसा कुछ करें कि उनका कम्युनिकेशन को जाम कर दें, पूरी तरह से जैम कर दें। तो क्या करते हैं, वहां पर हम भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा डेवलप किया गया शक्तिशाली बीम वेपन, बीम अस्त्र को हम ऑन कर देते हैं, तो दुश्मन देश का कम्युनिकेशन क्या हो जाता है, पूरी तरह से ब्लॉक हो जाता है, जाम हो जाता है। जैसे सीएम साहब चलते हैं तो उनके पीछे क्या चलती है, जैमर गाड़ी चलती है, किसी जगह सभा करनी होती है तो जैमर को ऑन करेंगे तो वहां हमारे मोबाइल्स काम नहीं करते। It is similar like that. तो beam weapon is the actually communication को ब्लॉक करने के लिए भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा डेवलप की गई एक रेडिएशन टेक्निक्स है, जिसके कारण वो क्या है, उसको ब्लॉक कर देता है। ठीक है, तो इसके कारण जो है हमको एडवांटेज मिल जाता है और आसानी से हम उनको बीट कर सकते हैं। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। नेक्स्ट वन, बराक मिसाइल किस देश से इंपोर्ट की गई थी? इंपॉर्टेंट है, इजराइल। लेकिन बराक 8 यदि कह दिया जाए, बराक 8 यदि हम कह देते हैं तो उसे हमने बेसिकली कहां से लाया था, उसे हम इजराइल प्लस इंडिया दोनों के जॉइंट एफर्ट से बना है। टेक्नोलॉजी, इजरायली टेक्नोलॉजी दुनिया की सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी में से एक इजराइल की टेक्नोलॉजी होती है। तो इजराइल और इंडिया के जॉइंट टेक्नोलॉजी से बराक 8 भारत में बना है, लेकिन Barak missile is actually imported. तो दोनों में इजराइल का रोल है, ये 100% इंपोर्टेड है, ये उनकी टेक्निक को यूज किया और भारत ने इसको बनाया है। ठीक है, भारत और इजराइल ने मिलकर बनाया है। धनुष मिसाइल क्या है? पृथ्वी 1 2 3, पृथ्वी 3 को हम क्या कहते हैं, also known as it is the Dhanush missile. तो ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि पृथ्वी 1 2 3 तीनों को देखा जाए, ये तीनों के तीनों क्या हैं, आपके बैलिस्टिक मिसाइल हैं, यानी लंबी दूरी की, मतलब मध्यम दूरी की मिसाइल है। ठीक है, बैलिस्टिक मिसाइल जनरली मध्यम से अधिक दूरी होती है और क्रूज मिसाइल क्या होती है, कम से मध्यम दूरी होती है। तो ये तीनों की तीनों क्या है, आपके बैलिस्टिक मिसाइल है, और यहाँ पर पृथ्वी 3 को हम धनुष मिसाइल भी कहते हैं। ठीक है, एक छोटा सा सेशन आज हमने किया, 20 क्वेश्चन किए, बट ये सभी क्वेश्चन आपके लिए काफी यूजफुल है। फ्रेंड्स, हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में कुछ नए और कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thank you so much, have a nice day.